आप जिम्मेवार हैं बिहार बोर्ड के माननीय अध्यक्ष महोदय, और जो परीक्षा ले रहे हैं, संचालन कर रहे हैं, उनको, उन पर जांच किया जाए, सीबीआई जांच हो। तो एक ओर आप गुणवत्तापूर्ण शिक्षा शिक्षा की बात करते हैं और गुणवत्तापूर्ण शिक्षक को बहाल करना चाहते हैं और बिल्कुल त्रुटिपूर्ण परीक्षा ले रहे हैं आप। एक तो शिक्षक ऑनलाइन परीक्षा नहीं देना चाहते थे, जब दिए तैयार हुए राजकर्मी के बनने के लालसा में तो आपने उसमें खोट निकाल लिया। आपकी मंशा ठीक नहीं है। शिक्षकों की नियुक्ति आप नहीं करना चाहते हैं, शिक्षा में कोई गुणात्मक परिवर्तन नहीं लाना चाहते हैं, आपके मन में खोट है और शिक्षा के प्रति आपका सोच जो है निष्क्रिय है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। बिहार में शिक्षकों की परेशानी जो है कम नहीं हो रही है। एसीएस बदल गए हैं, शिक्षा विभाग ने ट्रांसफ़र पोस्टिंग पॉलिसी भी ले आई है, लेकिन इस बीच जो है एक और मामला ये है कि नियोजित शिक्षक जो लंबे समय से राज्यकर्मी का दर्जा पाने के लिए जो मांग कर रहे थे, पटना की सड़कों पर उतर करके आंदोलन कर रहे थे, लगातार सोशल मीडिया का सहारा भी ले रहे थे, उसको लेकर के सरकार ने sakshamta pariksha आयोजित की। sakshamta pariksha जिन्होंने दी उनका रिजल्ट आया और जो नियोजित शिक्षक थे वो राज्यकर्मी बनने का सपना भी देखने लगे। अब उसके बाद जो है ट्रांसफ़र पोस्टिंग पॉलिसी को लेकर के जो पेज फंसा उस पर भी लंबा घमासान मचा। तो खैर पॉलिसी आ गई है, लेकिन अभी तक पोस्टिंग उस पर नहीं हो पाई है। इसके साथ ही आपको बता दें कि sakshamta pariksha जो टू ली गई थी उसमें जो है बिहार बोर्ड ने प्रश्न पत्र में कुछ गलतियां की थी। सात विषय है जिसमें गलती की गई थी, जिसको बिहार बोर्ड ने माना है, और इस गलती की जो सज़ा है वो अब नियोजित शिक्षकों को फिर से भुगतना होगा और जिन्होंने sakshamta pariksha दी है उन्हें दोबारा से sakshamta pariksha देनी होगी। तेरह नवंबर को तिथि रखी गई है, उसी दिन जो है ये परीक्षा होनी है। तो दूसरी बार जो ये परीक्षा हो रही है जिसको लेकर के बिहार बोर्ड पर सवाल उठ, उठ रहा है, शिक्षा विभाग पर सवाल उठ रहा है। तो शिक्षक संघ जो है वो काफ़ी ज़्यादा नाराज़ है और कह रहे हैं कि शिक्षक जो विभाग की गलती का खामियाजा आखिर क्यों भुगते। तो इन सभी बातों पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ Shailendra Sharma जी हैं, संघ के नेता रह चुके हैं, शिक्षक भी रह चुके हैं। तो उनसे हम विशेष तौर पर जानेंगे कि आखिर ये क्या मामला है और इस पर शिक्षक संघ क्यों नाराज़ दिखाई दे रहा है। तो Shailendra Sharma जी, बहुत बहुत आपका स्वागत है। तो ये जो दोबारा से sakshamta pariksha ली जाएगी और विभाग की ये बड़ी गलती यहाँ पर दिखाई दी है, कह सकते हैं एक तरह से लापरवाही है यहाँ पर कि आपने प्रश्न पत्र सही से नहीं आपने छापा और फिर जो है फिर शिक्षकों को फिर से परीक्षा देनी पड़ेगी।
शिक्षक ही नहीं, समस्त छात्र और जो सरकार की शिक्षा की नीति रही है यह त्रुटिपूर्ण रही है और इसमें ये डबल इंजन की सरकार और इसमें शोध कर रही है और शोध करने में व्यापक तौर पर त्रुटियां सामने आ रही है और जिसका खामियाजा शिक्षक ही नहीं, समस्त शैक्षणिक प्रणाली और शैक्षणिक गुणवत्ता की जो इन्होंने बात की है और पूर्व के महागठबंधन की सरकार जो कही थी कि हमें गुणवत्तापूर्ण शिक्षक चाहिए और गुणवत्तापूर्ण शिक्षक का हमें आउटपुट चाहिए, अब वो तो सरकार रही नहीं, लेकिन मुखिया वही हैं अभी श्री nitishkumar जी।
जी।
और शिक्षा में जो त्रुटिपूर्ण स्थिति और शिक्षकों के समस्या समस्याएं आ रही है, नित्य प्रतिदिन नए आदेश और उस आदेश के तहत कई क्या कहिए उसको कमियां और खामियां आ रही है, जिसका भुग, जिसको शिक्षक भुगत रहा है और धैर्य के साथ।
जी।
अभी जो स्थिति बनी हुई है, जो अवकाश की सबसे बड़ी समस्या, अवकाश में छेड़छाड़ पूर्व के एसीएस श्री के के पाठक जी ने किया था, वो गर्मी छुट्टियों को लेकर उसमें गैर शैक्षणिक कार्य शिक्षकों से लिया, चुनाव संबंधी कार्य लिया और उस बीच गैर शैक्षणिक कार्य जो है वो जनगणना का, जातीय जनगणना का कार्य लिया।
जी। जी।
ऐसी स्थिति में शिक्षकों को प्रताड़ित और शोषण की प्रक्रिया अपनाई जा रही है और वर्तमान एसीएस साहब जो नित्य प्रतिदिन नए कानून लगा ला रहे हैं, अभी जो सेवाकालीन प्रशिक्षण का कार्यक्रम था, ये छुट्टियों का मामला सेवाकालीन प्रशिक्षण के क्रम में शुरू हुआ है और दोनों एसीएस जो तमिलनाडु की शिक्षा लाना चाहते हैं, एक एससीईआरटी के निदेशक सज्जन कुमार आर और एस ssiddharth महोदय, ये तमिलनाडु की शिक्षा यहाँ थोपना चाहते हैं। उसके लिए एक भेजे फौज कि वहाँ की शिक्षा प्रणाली को आप यहाँ लाइए और वहाँ से सीख लाइए कि और क्या गुणात्मक परिवर्तन हो सकता। गुणात्मक परिवर्तन तो यही है कि एससीईआरटी द्वारा सेवाकालीन प्रशिक्षण जो है वो छः तक निर्धारित था, जो छुट्टियों को कटौती करके किया गया है। क्या आनन फानन में प्रशिक्षण दे रहे हैं आप? कौन से प्रशिक्षक लाए हैं आप? बिहार के प्रशिक्षकों को मैं भी तो रिसोर्स पर्सन रहा, पूरे स्टेट लेवल का, एनसीईआरटी का रहा, एससीईआरटी का रहा, लेकिन ऐसी व्यवस्था कुव्यवस्था थी क्या?
और शिक्षक अवकाश से जुड़ रहे हैं, दूसरी परीक्षा प्रणाली एकाएक जो है बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के द्वारा उठाया गया कि बिना शर्त राजकर्मी का दर्जा लेंगे। बिना शर्त राजकर्मी का दर्जा एक राजनीतिक प्रपंच था। शिक्षकों को आंदोलित कर उसके ओट में अपनी राजनीतिक रोटी सेक लें, लेकिन दबाव पड़ने के कारण उस बड़े आंदोलन, सशक्त आंदोलन को एक बैग समाप्त कर दिया गया और उसके बदले परीक्षा नहीं देंगे, परीक्षा भी दे रहे हैं। और परीक्षा दे रहे हैं तो एक और बीपीएससी उसको कंट्रोल किया। आनंद फानन में कई लाख शिक्षकों की बहाली हो गई, अब त्रुटिपूर्ण बहालियां हो गई आनंद फानन में, और उसका खामियाजा अब शिक्षक भुगत रहे हैं।
जी
उनको जांच में ही लगा रहा है, उगाही का एक माध्यम बना लिया है तहसील करने का। और शिक्षा पदाधिकारियों का जो भ्रष्टाचार में लिप्त होना है स्पष्ट दिखाई पड़ रहा है।
जी।
और अभी जो परीक्षा में सात विषयों का आया है, जो गृह विज्ञान, संगीत, नृत्य, हिंदी, ये बोलिए हिंदी में त्रुटि, और नाइन्थ टेंथ में और टेंथ में इति हिस्ट्री और होम साइंस, इसमें त्रुटि पूर्ण अगर जो प्रश्न पत्र आए, जिम्मेवार कौन है? जिम्मेवारी तो तय कीजिए कि शिक्षक ही जिम्मेवार हैं। आप जिम्मेवार हैं बिहार बोर्ड के माननीय अध्यक्ष महोदय, और जो परीक्षा ले रहे हैं, संचालन कर रहे हैं, उनको, उन पर जांच किया जाए, सीबीआई जांच हो। आज जो परीक्षा में, जो प्रश्न पत्रों में त्रुटि हुई है, क्यों परीक्षा फल निष्कासित करने के बाद पुनः परीक्षा का ये किया गया है? यह एक साजिश है और सरकार की मिली भगत है इसमें, इसकी जांच होनी चाहिए। शिक्षक क्यों परिणाम भुगतेंगे? आपने एक और, एक और cut off marks answer sheet जारी कर दिया और दूसरी ओर फिर पुनः परीक्षा का आपने घोषणा कर दी। प्रताड़ित शिक्षक हो रहे हैं। एक और अपनी वो परीक्षा का निकाल लिए कि मैं कंप्लीट कर गया और फिर वो पुनः परीक्षा में शामिल होंगे। ऐसे गतिविधियों की जांच होनी चाहिए। और मैं अखिल भारतीय शैक्षिक संघ के राष्ट्रीय संयुक्त सचिव होने के नाते मैं इसकी घोर निंदा करता हूं और इसको मैं केंद्रीय मंत्री श्री धर्मेंद्र प्रधान जी को मैं लिखूंगा और कल ही लिखूंगा।
जी। आ, Social media पे जैसे हम देख रहे हैं कि कई एक जो कांग्रेस के भी प्रवक्ता हैं वो लोग भी इस चीज़ का विरोध कर रहे हैं कि जो परीक्षा दोबारा ली जाएगी। उसमें उन्होंने ये आज जो है कैप्शन में लिखा है, Twitter पर उन्होंने पोस्ट किया है कि अक्षम जो है सरकार है और उनको जो है सक्षम शिक्षक चाहिए। सरकार पे ही अक्षमता का आरोप लगा दिया कि आप अक्षम हैं और सक्षम आपको शिक्षक चाहिए, और अंधेर नगरी चौपट राजा भी ये उपाधि दे दी है कि भाई ये नगरी अंधेरों की है और यहाँ चौपट राजा है।
बिल्कुल सही लगा, बिल, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही कहा। लेकिन वो लोग भी, जितनी भी पार्टियां हैं, वो सब राजनीतिक रोटी माध्यम शिक्षक
सब लोग फायदा उठा रहे हैं शिक्षकों को लेकर के।
और शिक्षा विभाग जो है ये छः लाख शिक्षकों का जमात है।
जी।
जो एक ओर आप गुणवत्तापूर्ण शिक्षा शिक्षा की बात करते हैं और गुणवत्तापूर्ण शिक्षक को बहाल करना चाहते हैं और बिल्कुल त्रुटिपूर्ण परीक्षा ले रहे हैं आप। एक तो शिक्षक ऑनलाइन परीक्षा नहीं देना चाहते थे, जब दिए तैयार हुए राजकर्मी के बनने के लालसा में तो आपने उसमें खोट निकाल लिया। आपकी मंशा ठीक नहीं है। शिक्षकों की नियुक्ति आप नहीं करना चाहते हैं, समाज को नई दिशा नहीं देना चाहते हैं, शिक्षा में कोई गुणात्मक परिवर्तन नहीं लाना चाहते हैं। आपके मन में खोट है और शिक्षा के प्रति आपका सोच जो है निष्क्रिय है, आपकी नीति ठोस नहीं है।
इस परीक्षा की वजह से जो है अब समय भी ज़्यादा लगेगा उनकी पोस्टिंग को लेकर के। जो sakshamta pariksha 2 जिन्होंने दिया वो फिर दोबारा जो है जो विषय हैं उनकी परीक्षा फिर से वो देंगे और ये ऐसा कहा जा रहा है कि एक साथ सारे का रिजल्ट आएगा, सभी विषयों का।
एक साथ रिजल्ट आएगा। सक्षमता वन का अब एक साल बीतने को जा रहा है और उनको आपने रिजल्ट निकाल दिया, उत्तीर्णता हासिल कर, सब कुछ हो गया, आप पोस्टिंग नहीं कर रहे हैं और स्थानांतरण की बात कर रहे हैं बीच में।
जी। पोस्टिंग नहीं हो रही है।
आप हेडमास्टर की बहाली सारा उसका ये हो गया, प्रक्रिया पूरी हो गई है तो रोस्टर के नाम पर उसको लटकाए हुए हैं। एक और सात हज़ार माननीय मुख्यमंत्री जी दे रहे हैं कि सात हज़ार लाइब्रेरियन, सैंतीस हज़ार शिक्षक प्लस टू टीचर की बहाली तुरंत करने जा रहे हैं, इतने प्रधानाध्यापक की बहाली होगी, कहाँ हो रही है? ये सब एक खोखली नीति है और कोई विजन नहीं है सरकार की शिक्षा के प्रति, और ये शिक्षा को गर्त में मिलाने की परिस्थिति में आ गए हैं।